गुरूग्राम के चिंतल्स सोसाइटी में दस फरवरी को एक बड़ा हादसा हो गया था, जिसको लेकर के प्रशासन पर एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया था। आपको बताते चले कि चिंतल्स में हादसे के बाद गुरूग्राम की कई सोसाइटियों के लोगों ने अपनी शिकायत प्रशासन से भी देनी शुरू कर दी थी। मानेसर स्थित एक्सप्रेस ग्रीन M I A नामक सोसाइटी के लोग परेशान हो रहे हैं। उनका कहना है कि यहाँ तीन सौ परिवार फिलहाल रहते हैं, लेकिन रोड की सुविधा न होने के कारण भारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। Har Khabar चैनल ने इस खबर को प्रमुखता से दिखाने के बाद स्थानीय विधायक ने संज्ञान लिया और सड़क बनवाने का जो आश्वासन है वो दिया गया। तो Har Khabar ने इस खबर को प्रमुखता से दिखाया था, लोगों की परेशानियों को उजागर किया था, जिसके बाद Har Khabar की खबर का दमदार असर देखने को मिला है। लोगों की परेशानियों को जल्द से जल्द सुलझाने का यहाँ पर आश्वासन विधायक की तरफ से दिया गया है।
सबसे पहले तो मैं Har Khabar का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूंगा कि वो लोगों के लिए आधी रात पर आकर और उनके मुद्दे उठाते हैं और उनको कवरेज देते हैं। तो उसी का परिणाम है कि आज विधायक जी यहाँ पर आए और उन्होंने मुआयना किया और उन्होंने आश्वासन दिया है कि तीस से चालीस दिन में हम जल्द से जल्द रोड बना देंगे। शिवानी, पर साथ ही साथ मैं एक चीज आपके चैनल के माध्यम से जरूर रखना चाहूंगा कि चौबीस मीटर की जो एक्विजिशन की समस्या है पूरे गुड़गांव की समस्या है। लेटेस्ट चिंतल सोसाइटी का आपने देखा ही, अगर ऐसा कोई हादसा होता है तो बट नेचुरल है, यहाँ प्रशासन कोई मदद नहीं कर सकता, कोई एम्बुलेंस, कोई फायर ब्रिगेड इस सोसाइटी तक नहीं पहुंच सकती। उसके चौबीस मीटर के एक्विजिशन के लिए मैं जरूर एक मशवरा सरकार को, प्रशासन को देना चाहूंगा।
जो अंधाधुंध पहाड़ खड़े करे कांग्रेस की सरकार ने और अनाप शनाप जो सी एल यू बांट दी गई, बगैर चौबीस मीटर के रास्ते को चिन्हित करके जो लाइसेंस और उसी जारी करी, उसका खामियाजा आज हमारे प्रदेश के अंदर जितने भी लोगों ने जो सोसाइटी में फ्लैट लिए हैं उनका खामियाजा भुगत रहे हैं। कांग्रेस की जो कुकर्मों की सजा हमारे यहाँ डी एल एफ में रहने वाले लोग, हाँ, दूसरी सोसाइटियों में चौबीस मीटर के एग्जिस्टेंस पूरा कंप्लीट ना होने के कारण भुगत रहे हैं। वेरियस लिटिगेशंस फंसी हुई है। यहाँ भी नौ सौ एकड़ से ज़्यादा का केस जिसमें बड़े घोटाले रॉबर्ट वाड्रा और भूपेंद्र सिंह हुड्डा और इन सब लोगों के मिल मिला के जो हुआ था उसका खामियाजा भुगत रहा। अगर सब कुछ स्मूथली होता तो ये सारी एकदम हम क्लीन करते, हमारे पास फंड की कमी नहीं है।
देखिए, निश्चित रूप से जहां जिस जगह पे हम खड़े हैं इन सोसाइटियों की जो चिंता है वो बिल्कुल वाजिब है। एक करोड़, डेढ़ करोड़, दो रुपए का फ्लैट लेकर जो आदमी अपनी उम्र भर की जीवन की जो पूंजी यहाँ लगा देता है और उसके बाद उसको पता चलता है कि यहाँ पहुँचने के लिए रास्ता ही नहीं है, तो इससे दुर्भाग्य की बात किसी भी सोसाइटी के लिए, वहाँ के लिए निवासियों के लिए हो नहीं सकती। विधायक जी अपना प्रयास करें, सोसाइटी के निवासी अपना प्रयास कर रहे हैं, डी एल एफ अपना प्रयास करे और जी एम डी ए और एच एस I D C के अधिकारी प्रयास करके जितनी जल्दी हो सके इस सोसाइटी के लिए ये चौबीस मीटर के रोड की व्यवस्था करनी चाहिए।
मैं तहे दिल से Har Khabar चैनल का शुक्रिया अदा करती हूँ कि उनकी इनिशिएटिव्स की वजह से हमारे आज विधायक जी हमारी society express greens M one A में आए और उन्होंने खुद फिजिकल मुआयना किया, हम लोगों की तकलीफें समझी और खुद चल के आगे बढ़कर देखा कि हाँ कैसे हम बिना रोड के तकलीफ में हैं और कैसे वो हमारा निवारण कर सकते हैं। उन्होंने हम सबको आश्वासन दिया है कि अभी वो एक जॉइंट मीटिंग अरेंज करेंगे, उसमें हमारा मुद्दा डिस्कस करेंगे, उसमें हम लोगों को अपने साथ बिठाएंगे डिस्कशन में और जल्द से जल्द विधायक जी, D L F, H S D C और हम रेजिडेंट्स के साथ मिलके हमको कुछ ना कुछ एक पुख्ता।